आज हम बायोडाइवर्सिटी टूल्स फॉर असेसमेंट का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। पहले पार्ट में आपको बताया गया कौन कौन से टूल्स है असेसमेंट के लिए, किस प्रकार से हम असेसमेंट कर सकते हैं। अब इसका दूसरा पार्ट है जिसमें नॉर्थ ईस्ट इंडिया में किस प्रकार से विजिटेशन कवर है, इंडिया में बायोडाइवर्सिटी कैरेक्टराइजेशन के फेजेस कौन कौन से हैं, किस प्रकार से हम इसको असेसमेंट कर सकते हैं और किस प्रकार से हम कंजर्व कर सकते हैं। कंजर्वेशन स्ट्रेटजीज़ के बारे में या मेथड्स के बारे में आपके कोर्स में मेंशन्ड है। Myself doctor Shuchita Jain, associate professor, department of botany, Janki Devi Bajaj government girls college Kota. सबसे पहले भारत का नक्शा आप देख सकते हैं यहाँ पर, बायोडाइवर्सिटी कैरेक्टराइजेशन। जैव विविधता या बायोडाइवर्सिटी के बारे में मैंने आपको बताया कि जितनी विविधता होगी उतना अधिक स्टेबल इकोसिस्टम होगा। भारतवर्ष में सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है। बहुत सारे हॉटस्पॉट्स हैं जिनके बारे में आप जानते हैं, मेगा हॉटस्पॉट्स एंड हॉटस्पॉट्स। यहाँ फेज़ वन और फेज़ टू बताया गया है, जिसमें फेज़ टू में ग्रीन एरिया आपको दिख रहा है पूरा। तो जैव विविधता के बारे में ये दर्शाता है कि कितनी सारी विविधता भारत के सेंट्रल रीजन से लेके और south south north east west सभी तरफ जो है विविधता पाई जाती है और फेज सेकेंड में इसके बारे में हम देख सकते हैं। अब बायोडाइवर्सिटी कैरेक्टराइजेशन का एक पैराडाइम है कि हम क्या-क्या सोच सकते हैं इसके बारे में या क्या-क्या हम बता सकते हैं। बायोलॉजिकल इंडेक्स भी होता है, सोशल इंडेक्स भी होता है। बायोलॉजिकल में जिसका समावेश होता है वो है फॉरेस्ट, नॉन फॉरेस्ट और फील्ड डाटा भी है, ब्रॉड विजिटेशन कवर टाइप्स है और कई सारी चीज़ें हैं। जब हम देखते हैं biological richness, ecosystem uniqueness, species richness, biodiversity की वैल्यू क्या है वहाँ पर और किस प्रकार से टेरेन कॉम्प्लेक्स है और डिस्टर्बेंस इंडेक्स क्या है। Disturbance index, fragmentation, social index में सोशल फिजिकल एक्टिविटीज़ का समावेश होता है, किस प्रकार से हम इनको सेटल कर सकते हैं या किस प्रकार से हम इसकी स्टडी कर सकते हैं।
तो एक ये डिजिटल एलिवेशन मॉडल बनाया गया है जिसमें कि बायोडाइवर्सिटी कैरेक्टराइजेशन के पैराडाइम को बताया गया है, जिसमें biological richness and disturb disturbance index में किस प्रकार से बैलेंसिंग हो सकता है और किस प्रकार से हम सोशल एक्टिविटीज़ को और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेंटेन कर सकते हैं, इसके बारे में बताया गया है। अब यहाँ पर जो इमेजरी है, आपने देखा, कल मैंने बताया था रिमोट सेंसिंग के बारे में। रिमोट सेंसिंग टूल्स की हेल्प से जो इमेजरी ली जाती है, उसमें ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया की फॉल्स कलर इमेज बताई और यहाँ पर here in the right side you are able to see in the lower corner that imagery is of vegetation and land cover in North East India. तो इमेजरी को देखते हुए हमें सारे इसमें कैरेक्टराइजेशंस देखने को मिल रहे हैं कि किस प्रकार से इमेजरी यहाँ पर है, किस प्रकार से विजिटेशन कवर फैला हुआ है, कितना परसेंटेज है, कितना कम है, कितना ज़्यादा है। यहाँ पर डिस्टर्बेंस रेजाइम्स भी कौन कौन से है, इनको इंडिकेट किया गया है अलग अलग शेड से, low, medium, high, like that. Here it is high. Disturbance के एरिया जो है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, हाई एरिया कहाँ पर है, हाई डिस्टर्बेंस इन जगहों पर है। Very high that is red colour. Sand कहाँ पर है, this one. तो इस तरह से यहाँ पर शेड्स के माध्यम से, डिफरेंट शेड्स के माध्यम से फ्लो शीट चार्ट में इसमें बताया गया है कि आपका हाई और लो और मीडियम एरिया डिस्टर्बेंस रेजाइम्स कौन कौन से है in the North East India. और यहाँ पर सेकेंड डायग्राम जो है राइट लो, लोअर कॉर्नर में आप देख सकते हैं कि low, medium, high, very high, non forest, shift cultivation, water, shadow, snow, cloud, इनके बारे में forest fragmentation in North East India, यहाँ पर फॉरेस्ट का फ्रेगमेंटेशन बताया गया है। अब plant richness North East India में कितनी है, see it is very low, low, medium. अब जो येलो है वो एग्रीकल्चर का एरिया है और ये जो स्लाइटली पिंकिश जो है ये सैंड का एरिया है। Water, shadow, blue is water and black is shadow and snow और क्लाउड, this transparent area. तो plant richness North East India में किस प्रकार से हो सकती है उसके बारे में यहाँ इसका डायग्राम बताया है। इसमें पूरे अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, सिक्किम एंड त्रिपुरा, यहाँ की average diversity North East India की किस प्रकार से है उसके बारे में बताया गया है। इस ग्राफ के माध्यम से हम देख सकते हैं कि एवरेज बायोडाइवर्सिटी अरुणाचल प्रदेश में ज़्यादा, आसाम में उससे कम, मणिपुर में मीडियम और नागालैंड में भी लगभग एक सी है, मेघालय में ज़्यादा है, मिज़ोरम में कम, सिक्किम में ज़्यादा एंड अगेन त्रिपुरा में फिर कम। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन और इसकी डाइवर्सिटी का ग्राफ यहाँ पर बताया गया है। अब बायोडाइवर्सिटी इंफॉर्मेशन सिस्टम एक बना हुआ है B I S W W W B I S India dot O R G इसकी वेबसाइट है। यहाँ पर हम बायोडाइवर्सिटी के बारे में सब कुछ जान सकते हैं, जहाँ पर आपको कोई क्वेरी है, फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस है, और you can search and you can see biodiversity और फाइटोडाइवर्सिटी। और बायोडाइवर्सिटी इंफॉर्मेशन सिस्टम में आपको पूरी स्पेशल रिव्यूज़ भी मिलेंगे, बायोडाइवर्सिटी की डिफरेंट लिंक्स भी मिलेंगी। A repository of websites and portal addresses which render any information regarding biodiversity and its related to many more streams. आप सब कुछ बायोडाइवर्सिटी के बारे में जानना चाहेंगे तो B I S India dot O R G को विज़िट कर सकते हैं। अभी डिफरेंट इमेजरी जो है रिमोट सेंसिंग के माध्यम से ली गई है, जो कि टूल्स मैंने आपको कल बताए थे। तो यहाँ पर बताया गया है कि लैंड यूज़ कवर कैसे हो रहा है या वाटरशेड एरियाज़ कैसे है। प्रेडिक्शन मैप है, Shannon diversity index, it is important. Shannon diversity index जो है क्वाड्रेट्स की स्टडी हम कर सकते हैं डिफरेंट स्पीशीज़ की, और यहाँ पर आपको क्वाड्रेट के माध्यम से दर्शाया गया है कि किस प्रकार से latitude, longitude and number of species were recorded for each quadrat. एक एक क्वाड्रेट के लिए स्पीशीज़ को रिकॉर्ड किया गया है और उसके माध्यम से शैनन डाइवर्सिटी इंडेक्स के माध्यम से बताया गया है कि what is the index of diversity. Prediction map of Daphne papyracea using different models, envelope score है या बायोक्लीम है या एनवायरमेंटल डिस्टेंस है, इन सबको यूज़ करके बायोडाइवर्सिटी की स्टडी बताई गई है। डेफने पेपिरेसिया के बारे में फिर से बताया है। यहाँ जी ए आर पी और जी A R P based subsets फिर से दो इम्पॉर्टेंट मॉडल्स है। G A R P is a genetic algorithm that creates ecological niche models for species. The models describe environmental conditions under which the species should be able to maintain populations. किस प्रकार से पॉपुलेशन मेंटेन होगी इसके बारे में जेनेटिक एल्गोरिथम GARP मॉडल के द्वारा बताया जाएगा। It uses a set of point localities where the species is known to occur and a set of geographic layers representing the environmental parameters. क्योंकि एनवायरमेंटल कंडीशंस पर सारी वेजिटेशन डिपेंड करती है, इसलिए स्पीशीज़ की कैपेबिलिटी को या सर्वाइव करने की कैपेबिलिटी को स्टडी करना है या स्पीशीज़ की अकरेंस को स्टडी करना है तो जी ए आर पी यानी कि जेनेटिक एल्गोरिथम मॉडल से पॉपुलेशन का पता लगाया जा सकता है। यहाँ हाइपर स्पेक्ट्रल रिमोट सेंसिंग के बारे में बात की है या बताया गया इस डायग्राम के माध्यम से, दोनों डायग्राम के माध्यम से, कि hyperspectral sensors on the other hand are able to deliver calibrated images. कई सारी कैलिब्रेटेड इमेजेस आप देख सकते हैं। Plant types based on the reflection and absorption of light of these few channels. Spectral channels के माध्यम से या सेवन बैंड्स जो है उनके माध्यम से विजिटेशन को स्टडी करना रिमोट सेंसिंग के माध्यम से एक चैलेंजिंग जॉब है, लेकिन इन सेंसर्स के माध्यम से कैलिब्रेटेड इमेजेस हमें मिल सकती हैं जो कि spectral radiance up to 200 और more contiguous spectral channels. Images from these new sensors allow for a better separation of plant types based on their unique light reflectance. Light reflectance या लाइट के एब्जॉर्बेंस के आधार पर या एब्जॉर्प्शन कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर इन्हें हम डिफाइन कर सकते हैं या बता सकते हैं कि डिफरेंट वेवलेंथ्स एब्जॉर्ब करने वाले स्पेक्ट्रल फिंगरप्रिंट्स हमें शो करते हैं कि कौन सी स्पीशीज़ वो वहाँ पर उस एरिया में प्रेजेंट है। मल्टीस्पेक्ट्रल वर्सेस हाइपरस्पेक्ट्रल, यहाँ दो डायग्राम के माध्यम से बताया गया कि लैंडसेट जो लिया है और एविरिस। तो स्पेक्ट्रल लाइब्रेरी प्लॉट्स और स्पेक्ट्रल लाइब्रेरी प्लॉट्स में वेवलेंथ कौन-कौन सी है और उस वेवलेंथ पर विजिटेशन है या नहीं है, इस फोटोग्राफ में डायग्राम में बताया गया है। एवरिस लो अल्टीट्यूड इमेजरी है। स्पेक्ट्रल रिजोल्यूशन यहाँ पर 224 टू 10 नैनोमीटर बैंड्स में होता है और visible infrared range of the spectrum है और स्पेशल रिजोल्यूशन 4 मीटर होता है, जिस पर इस प्रकार की इमेजरी आपको मिल सकती है या वो बता सकते हैं कि वेदर इट इज़. अब representation of use of hyperspectral data को यूज़ करके कल मैंने आपको सिग्नेचर के बारे में बताया था। तो टारगेट सिग्नेचर्स कौन-कौन सी है और कौन सा ऑब्जेक्ट हमें स्टडी करना है, तो उसके आधार पर स्पेक्ट्रा जो स्टिमुलेट किए गए हैं और जो इमेजरी हमें डोमेन एक मिल रहा है उस पर ये सारा स्पेक्ट्रल स्टडी करके और बताया जाता है। यहाँ पर अलग-अलग वेरिएबल्स है, aerosol, water vapour, canopy structure, ठीक है, फिर लीफ वेरिएबल्स, क्लोरोफिल है, वाटर कंटेंट है या मेसोफिल स्ट्रक्चर है। फिर सॉइल वेरिएबल्स है, तो सॉइल का आरटी मॉडल, कैनोपी का आरटी मॉडल, एटमॉस्फेयर का आरटी मॉडल या कपल्ड आरटी मॉडल, यानी representation of use of hyperspectral data करके सिग्नेचर एक्सट्रैक्शन किया जाता है और रीएडजस्टमेंट ऑफ वेरिएबल्स ऑप्टिमाइज़ किया जाता है और उनका कंपैरिजन या तुलना की जाती है और फिर उस ऑब्जेक्ट डोमेन को लेकर के एक मेजर स्पेक्ट्रा बताया जाता है कि स्पेक्ट्रो एडियोमीटर, कि आप इस स्पेक्ट्रो एडियोमीटर के माध्यम से या हाइपर स्पेक्ट्रल स्टडीज़ के माध्यम से, डेटा के माध्यम से बता सकते हैं कि कहाँ पर किस प्रकार की स्पीशीज़ पाई जा रही हैं या अवेलेबल है या उनको हम कंजर्व करने के लिए क्या प्रयास कर सकते हैं।
These are spectral indices, water band index. अब पिगमेंट इंडाइसिस भी है। Foliar chemistry, foliar nitrogen content यानी कि पत्ती में नाइट्रोजन कंटेंट कितना है, फोलियर लिग्निन कंटेंट या फोलियर सेलुलोज कंटेंट। यहाँ पर क्लोरोफिल कंसंट्रेशन कितना है, xanthophyll, anthocyanin, carotenoid, chlorophyll degradation या क्लोरोफिल फ्लोरोसेंस, किस प्रकार से क्लोरोफिल में कौन से फोटॉन्स को या एब्जॉर्बेंस को ले सकते हैं, लाइट बैंड्स को या वेवलेंथ्स को एब्जॉर्ब कर सकते हैं, उसके बारे में इनके पिगमेंट इंडाइसिस के बारे में हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये hyperspectral data agriculture stress region में भी देखा जा सकता है। Greenness to indicate areas of idle cropland, weak vegetation है या कैनोपी वाटर कंटेंट कैसा है या कैनोपी नाइट्रोजन कैसा है, कि रिलेटिव नाइट्रोजन लेवल्स क्या है उनको हम स्टडी कर सकते हैं, लाइट यूज़ की एफिशिएंसी क्या है, and leaf pigments to highlight vegetation stress. बहुत सारे चैलेंजेस है। कंजर्वेशन मेथड्स के बारे में मैं आपसे कहूँ तो in situ conservation and ex situ conservation दो इंपॉर्टेंट है। और in situ conservation refers to protection zones and areas of high biological diversity, and these areas are described as natural ecosystems and they will protect species with minimum human interference, and the buffer zones or semi-natural ecosystems can allow for some human disturbance as long as the impact of humanity is not greater than any other factor. Preservation करना है हमें एंडेंजर्ड स्पीशीज़ को या उनका पोचिंग से रोकना है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट पोचिंग, वेजिटेशन है और एनिमल रिसोर्सेस है, दोनों को कंजर्व करना है। Biodiversity it refers to all the variable organisms, तो उन्हें रिस्टोर करने के लिए हमें हैबिटेट्स को जुडिशियसली प्रोटेक्शन मेजर्स को यूज़ करना होगा। और इन सीटू कंजर्वेशन में बायोस्फीयर रिजर्व है best site for natural conservation of the threatened flora. India में 75 नेशनल पार्क्स, 421 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और बहुत सारी ऐसी एरियाज़ है, प्रोटेक्टेड एरियाज़ है। 23 टाइगर रिजर्व्स भी है, अब उनकी संख्या बढ़ गई, 14 बायोस्फीयर रिजर्व्स भी है। जो डाटा हम देखते हैं वो day by day data increase हो रहा है। इन सब की आवश्यकता पड़ रही है क्योंकि इन्हें कंजर्व करने की ज़रूरत है। और हमारे सामने बहुत सारे चैलेंजेस हैं। हम डिफरेंट टूल्स को स्टडी कर रहे हैं और इमेजरी को स्टडी कर रहे हैं। हम कह रहे हैं रिमोट सेंसिंग से भी बायोडाइवर्सिटी का हम आंक सकते हैं, उसको मेजर कर सकते हैं। Different tools of assessment are there, लेकिन वहाँ पर बहुत सारे चैलेंजेस भी है। Cost of imagery is very high. यहाँ सबसे पहला पॉइंट है कॉस्ट ऑफ इमेजरी।
Then lidar और रडार, ये जो हाइपरस्पेक्ट्रल जो लीडार और रडार जो है, इनके आधार पर कंजर्वेशन करने के लिए जो वर्क किया जाता है, रिसर्च फेज ऑफ डेवलपमेंट में currently beyond the capabilities of most researchers. ऐसे कई सारे रिसर्चर्स हैं जिनको इतनी महंगी टेक्नोलॉजी का यूज़ करने के लिए कोई मौका नहीं मिलता है या it is not available and it is not easier to adopt these technologies. Importance of getting accurate information to validate what the remote sensing data products appear to be telling the user. Ground truth जो है वो ये है कि information might come from researchers in the field, ground based sensors और even higher resolution remote sensing sources. Aerial photography के माध्यम से भी आ सकता है, लेकिन it is very challenging. Atmospheric phenomena, mechanical problems with the sensor, यदि सेंसर में कोई प्रॉब्लम हो गई है तो डेटा आपको प्रॉपर नहीं मिल पाएगा या व्यू नहीं हो पाएगा। Ecological models have a vital role in the process of converting remote sensing data products into actual knowledge, क्योंकि जो हमें मिल रहा है डाटा उसको एक्चुअल नॉलेज अप्लाई करके और स्पेशीज़ डिस्ट्रीब्यूशन रिचनेस को स्टडी करना ये भी एक सबसे बड़ा चैलेंज है। तो कुछ मॉडल्स और सॉफ्टवेयर्स जो है एनालिटिकल स्किल्स के लिए यूज़ किए जा सकते हैं, but still there are many challenges. There are many prospects also. Understanding the environmental drivers of species distribution and levels of species richness and how they operate in different geospatial context is a fundamental challenge of modern biology. But to make progress, ecologists, evolutionary biologists and conservation biologists must bring their data sets on species distributions, levels of species richness, areas of endemism and suitable combine with the global, regional and local data sets. हमारे पास तीनों लेवल्स है, ग्लोबल लेवल है, रीजनल लेवल है, लोकल लेवल है, और इन सबको स्टडी करने के लिए सब कंजर्वेशन बायोलॉजिस्ट या इकोलॉजिस्ट को एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा और in situ and ex situ conservation methods को इम्पोर्टेंस जो हम जानते हैं उनके माध्यम से हम कैसे यूज़ कर सकते हैं ये हमें देखना होगा। कई सारे डेटा, बहुत कम डेटा भी अवेलेबल होते हैं। इन सीटू कंजर्वेशन में आप नेचुरल स्टेट में you can conserve कई सारे वाइल्ड रिलेटिव्स, लाइव स्टॉक है, फिश जेनेटिक रिसोर्सेस है, फ्रेश वाटर सिस्टम्स है, marine fish and other economic sea animals है, मैनग्रोव है, कोरल सिस्टम्स है, आइलैंड इकोसिस्टम्स है। There are so many threatened endangered biota including materials used for teaching and unique and fragile ecosystems including hotspots. North east Himalaya में कुछ स्पीशीज़ एंडेमिक है, एंडेमिक एरियाज है और फ्रेगाइल इकोसिस्टम्स है। लाइकवाइज एक्स सीटू कंजर्वेशन जब हमें करना होता है तो हमें क्या करना होगा? Establishment of genetic enhancement centres for producing good quality of seeds. Seed bank हम कर सकते हैं।
Establish enhancement in the existing zoos and botanical garden network. Seed gene bank जिसे आप कहते हैं उसको डेवलप कर सकते हैं। टिश्यू कल्चर जीन बैंक को डेवलप कर सकते हैं। पोलन एंड स्पोर बैंक्स को डेवलप कर सकते हैं और जोलॉजिकल गार्डन्स और कैप्टिव ब्रीडिंग कर सकते हैं उनमें, और in vivo and in vitro preservation भी कर सकते हैं। तो ex situ and in situ conservation of forestries and micro organisms except the nitrogen fixing blue green algae और किसी पर किसी का ज़्यादा अटेंशन अभी तक नहीं हुआ है। तो we can go for such research problems to maintain and conserve the biodiversity. These are the remote sensing imageries. Only the point is that if you have to conserve the biodiversity, you have to take extra efforts and you have to go for in situ as well as ex situ conservation methods. Thank you very much. If you have any queries, you can ask questions. Thank you. You can subscribe YouTube channel ccerajjdbggckota.